One second.
नमस्कार दोस्तों, आ गया हूँ jieshuo series की एक और वीडियो लेकर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे feedback सेटिंग्स के बारे में। इस feedback setting के दो पार्ट बनेंगे, जिसमें आज हम बात करेंगे feedback सेटिंग्स के बारे में और अगली वीडियो में हम साउंड थीम बनाना सीखेंगे, जो कि इस feedback सेटिंग्स के अंदर ही आता है। तो चलिए आज के इस पार्ट को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं feedback सेटिंग्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, हम ओपन करेंगे jieshuo को और चलेंगे feedback सेटिंग्स के अंदर।
Attention. Back.
Feedback सेटिंग्स के अंदर चलते हैं,
Three feedback set. Two, three feedback settings.
इसके अंदर चलते हैं।
Feedback settings.
बिना किसी देरी के हम आगे ऑप्शंस को देखते हैं।
Navigate up.
Navigate बटन है, यहाँ से आप बैक जा सकते हो वापस।
Feedback settings.
ये हेडिंग है।
One sound feedback checkbox checked.
अगर आप चाहते हो कि साउंड feedback आए तो आप इसे चेक रखिएगा, अगर चाहते हो कि ना आए, जो ये साउंड आ रही है देखो,
Feed one sub feed one sub feed one sub feedback settings.
ये जो टक टक की आवाज़ आ रही है, ये आए या ना आए, ठीक है, तो आप यहाँ से चेक या नोट चेक कर सकते हो। दिखाता हूँ मैं आपको।
One sound feed unchecked.
मैंने जैसे ही अनचेक कर दिया, आप देखो वो साउंड नहीं आएगी,
Feedback se- one sound two sound one sub feedback navigate feedback one sound feedback checkbox unchecked.
ठीक है। तो अब वो साउंड नहीं आ रही है क्योंकि मैंने इसे ऑफ कर दिया है, यानी जो साउंड थीम है मैंने उसे ऑफ कर दिया है। तो अगर आप चाहते हो ऑन करना दोबारा तो यहाँ पे आप चेक लगा दीजिएगा।
Checked.
Check लग गई है, अब दोबारा साउंड आनी शुरू हो जाएगी। देखो
Feedback one sound two sound one sound feedback one sound feedback checkbox checked.
इस तरीके से आप इसे ऑन या ऑफ अपने हिसाब से कर सकते हो, ठीक है। अब आगे देखते हैं
Two sound scheme volume.
Sound scheme volume कितनी होनी चाहिए। जो साउंड आ रही है, ये पीछे बज रही है, इसकी साउंड कितनी हो, ठीक है। तो इसके अंदर जाके आप एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक से लेके सौ तक नंबर्स मिलेंगे, जितना आपको साउंड रखना है उतना रख सकते हो। मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
Sound scheme sound scheme 61 60 checked.
मैंने सिक्सटी रखा हुआ है, यहाँ पे हंड्रेड कर लेते हैं,
Unchecked. 1 0 2 sound scheme volume.
ठीक है। मैंने हंड्रेड कर दिया है पूरा, ठीक है। तो आप हंड्रेड भी रख सकते हो, फिफ्टी भी रख सकते हो, ज़ीरो भी रख सकते हो, जो आपको रखना है वो रख सकते हो, ठीक है। एक से लेके सौ तक आपको मिलेंगे, जो रखना है वो रख सकते हो अपने हिसाब से।
3 sound scheme.
तीसरे नंबर पे है साउंड स्कीम, ठीक है। इसके अंदर जो आपने डाउनलोड की होंगी या फिर आपके पास मौजूद होंगी, वो सारी साउंड थीम इसके अंदर आपको नजर आएंगी। चलते हैं, देखते हैं।
Sound scheme.
इसके अंदर आने के बाद लेफ्ट टू राइट करता हूँ।
Sound scheme.
ये हेडिंग है,
1 default unchecked.
Default sound theme भी है इसकी, मैं आपको सुना देता हूँ कैसी है।
3 sound scheme.
Four default. Three sound. Two sound. One sound. Two sound. Three sound scheme.
ठीक है, तो ये जो है इसकी डिफ़ॉल्ट साउंड थीम है, ठीक है, जिसे हम कस्टमाइज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो तीसरे नंबर पे जाऊँगा,
Sound scheme. Sound. One default checked.
डिफ़ॉल्ट है ये jieshuo वालों की तरफ से ही है। जब आप jieshuo को ऑन करते हो तो आपकी यही सेट होती है, यही बज रही होती है, ठीक है। तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। इसके आगे जो आपने डाउनलोड की होंगी या फिर आपने बनाई होगी वो सारी नज़र आएंगी। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने क्योंकि मैं मेरी सेटिंग तो दूसरी है, फ़िलहाल मैं एक नई प्रोफाइल पे काम कर रहा हूँ और वो यही प्रोफाइल है जिसमें मैं आपको सिखा रहा हूँ, ठीक है।
Two apple unchecked.
एप्पल की साउंड थीम है ये,
Three bubbles unchecked.
बबल्स वाली साउंड थीम है,
Four camera unchecked.
कैमरा वाली साउंड थीम है,
Five talkback unchecked.
टॉकबैक की साउंड थीम है,
Six voice assistant unchecked.
वॉइस असिस्टेंट वाली है,
Seven parts unchecked.
व्हाट्सअप वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है, जो ये मैं नई सेटिंग बना रहा हूँ। जब मैं सीरीज़ स्टार्ट की थी उस वक्त मैंने बनाई थी ये प्रोफाइल, उससे लेके अभी तक मैंने ये छोटी सेटिंग की है, ठीक है। और इस सीरीज़ के ख़त्म होते होते मेरी ये प्रोफाइल भी कंप्लीट हो जाएगी, इस प्रोफाइल की सारी सेटिंग कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि मैं वीडियोस के साथ अपनी सेटिंग करता चला जा रहा हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैंने जो बनाई हुई है या फिर मेरे पास आई है या फिर आपके पास आई होंगी, वो सारी यहाँ पे नज़र आएंगी तीसरे नंबर पे। अब अगर आपको किसी को भी डिफ़ॉल्ट बनाना है, ठीक है, किसी को भी डिफ़ॉल्ट बनाना है तो आप क्या करोगे,
Five, four camera unchecked. Five talkback unchecked.
मान लीजिए मुझे टॉकबैक वाले को डिफ़ॉल्ट बनाना है तो मैं इस पर डबल टैप कर दूंगा तो ये डिफ़ॉल्ट बन जाएगी, ठीक है, ऐसा है,
For talkback sound scheme set. Five sound scheme. Six download mod sound themes.
ठीक है। तो यहाँ से आपको डबल टैप कर देना है तो वो साउंड थीम जो है डिफ़ॉल्ट बन जाएगी,
Five, for talkback three sound scheme. For talkback sound talkback.
ठीक है। मैंने जैसे ही डबल टैप कर दिया, अब टॉकबैक वाली जो साउंड है वो आनी शुरू हो जाएगी। देखो
Close. 10 reaching 11 12 timer back. For talkback sound 8 haptic feedback in back. G 3 feedback settings.
दोबारा जाता हूँ,
Feedback for talkback sound scheme settings. 3 sound scheme.
ठीक है, तो ये सेट हो चुकी है, ठीक है। अब आपको मैंने ये बता दिया है कि किस तरीके से साउंड को ऑन ऑफ करना है, वॉल्यूम किस तरीके से ज़्यादा कम कर सकते हो और किस तरीके से आपको एक साउंड से दूसरे साउंड पे स्विच होना है, ठीक है, किस तरीके से दूसरी साउंड को सिलेक्ट करना है। तीन फीचर्स के बारे में हमने अभी तक बात कर लिया है। अब चौथे नंबर का जो है उसके बारे में बात करते हैं,
For talkback sound scheme settings.
Talkback sound scheme settings, ठीक है। यहाँ पे पहले मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ।
3 sound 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 1 default unchecked.
डिफ़ॉल्ट वाली साउंड थीम को मैं सिलेक्ट करूँगा।
3 sound scheme.
अब मैं लेफ्ट टू राइट करता हूँ, चौथे नंबर पे जाता हूँ,
4 default sound scheme settings.
डिफ़ॉल्ट साउंड स्कीम सेटिंग्स, ठीक है, इस पर क्लिक करने से कुछ नहीं होगा क्योंकि हम जो डिफ़ॉल्ट साउंड थीम है उसे कस्टमाइज़ नहीं कर सकते हैं। अभी आपके पास कोई साउंड थीम नहीं है, इस वजह से यहाँ पे यही दिखाएगा डिफ़ॉल्ट साउंड स्कीम सेटिंग, ठीक है। तो इस पर क्लिक करने से कुछ भी नहीं होगा क्योंकि हम डिफ़ॉल्ट जो साउंड थीम है उसे कस्टमाइज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जो हमने बनाई है या फिर हमने किसी से ली है या फिर डाउनलोड की है तो उसे हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं, लेकिन डिफ़ॉल्ट वाली को नहीं कर सकते, ठीक है। ऐसा है तो हम कोई दूसरी साउंड को डिफ़ॉल्ट बना लेते हैं,
3 sound scheme. Sound scheme. Sound 1, 2, 3 back to Apple unchecked.
एप्पल वाली को बना लेता हूँ मैं यहाँ पे।
3 sound scheme.
अब चौथे नंबर पे चलते हैं हम, देखना क्या आएगा,
For Apple sound scheme settings.
Apple sound scheme settings, ठीक है। तो इस पे जैसे क्लिक करूँगा तो इसमें जाके मैं कस्टमाइज़ कर सकता हूँ कि जैसे स्वाइप करने से क्या हो, और अगर मैं मेन मेन्यू ओपन करूँ तो क्या हो, अगर कोई लास्ट एलिमेंट है स्क्रीन का तो उस पर जब कर्सर जाए तो क्या हो, नॉन फोकसेबल एलिमेंट हो तो क्या जाए हो, और अगर कोई क्लिकेबल एलिमेंट है तो क्या हो, अगर विंडो चेंज हो तो क्या साउंड आनी चाहिए। सारी चीज़ें मैं यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकता हूँ इस साउंड की, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ।
Apple. Close.
क्लोज का बटन है,
Apple.
एप्पल जो साउंड का नाम है वो
Import.
इंपोर्ट कर सकते हैं, इसके बारे में अगली वीडियो में बात करेंगे हम,
1 edge menu element or navigation type right MP3.
ठीक है। तो नेविगेशन जब आप चेंज करो, ठीक है, तो उस वक्त क्या आनी चाहिए, एल एज एलिमेंट्स जो होते हैं उन पे जब आपका कर्सर जाए तो क्या साउंड आए, तो वो यहाँ से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, ठीक है। करीब
46. Home.
46 आइटम्स है, तो अपने हिसाब से इनको आप कस्टमाइज़ कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। हर साउंड का अपना एक तरीका है, अपने आप अपने हिसाब से आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। किस तरीके से करना है वो भी बता ही देता हूँ। जैसे
6 click select back.
अब देखना, मैं जैसे ही डबल टैप करता हूँ बैक पे तो क्या साउंड आती है
Feedback setting for Apple sub back.
ये, ठीक है। तो ये साउंड आई अभी। अगर चलिए मैं दूसरा ले लेता हूँ।
For Apple sound scheme Apple. OCR and translation.
अब ये देखो क्या साउंड आ रही है, ध्यान से सुनना,
TTS OCR and trans TTS rate.
ठीक है। तो ये जो साउंड है, ये जो चनक वाली आ रही है, देखो ध्यान से सुनना,
OCR and translation. TTS rate.
इसको चेंज करके मैं आपको दिखाता हूँ,
1 edge menu element or navigation type right MP3.
क्योंकि ये नेविगेशन है तो हम नेविगेशन की साउंड को चेंज करते हैं,
Storage emulated slash zero sound cycle.
ठीक है। तो जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया तो सारी साउंड मेरे सामने आ चुकी हैं। अब अगर मैं ब्राउज बाय टच से देखता हूँ सभी साउंड्स को तो ये मुझे साउंड भी देगा साथ में। अगर मैं लेफ्ट टू राइट करके देखता हूँ तो कोई साउंड नहीं आएगी, देखो,
Storage 1 alert 2 Apogado 1 monologue 3 BB monologue 4 element border monologue
ठीक है, तो कोई साउंड नहीं आ रही है। लेकिन अगर मैं ब्राउज बाय टच से सभी साउंड्स के ऊपर फिंगर रखता हूँ तो ये मुझे साउंड भी देगा कि कौन सी साउंड हम चेक कर रहे हैं। देखो,
1 alert 1 1 M 2 Apogado 1 3 BB monologue 4 element 5 roto left, 6 roto, 7, sc- 8 screen on off, 9 screen change, 10 scroll pit, 11 select, 12 web page, 11 select 1 1 MP3.
ठीक है, तो इस तरीके से आप अगर ब्राउज बाय टच से देखते हो तो सारे साउंड आपको आवाज़ सुनाई देंगी, ठीक है। तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, डबल टैप किया मैंने।
1 edge menu element or navigation, home, back,
अब जैसे आपने सिलेक्ट कर लिया कोई साउंड थीम को, ठीक है, कोई साउंड को सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद जब तक ये सेव नहीं होगा, जब तक ये आप यहाँ से बैक नहीं आ जाते, बैक आ जाता हूँ यहाँ से।
back, feedback setting for Apple Sound Scheme settings.
अब मैं स्वाइप डाउन देन अप यानी नेविगेशन चेंज करता हूँ।
OCR and translation.
अब देखो कैसी साउंड आ रही है,
TTS, OCR and TTS, OCR and TTS rate.
ठीक है, टड़ंग वाली आ रही है। दोबारा चेंज करके दिखाता हूँ,
For Apple Sound Scheme se- Apple 1 edge menu store 8 screen 6 4 element 3 BB 1 4 element border 1 edge back
बैक आता हूँ, अभी ध्यान से सुनो, ये वाली है, अभी सेव नहीं हुआ है क्योंकि बैक आते हैं यहाँ से।
OCR and translation TTS rate back feedback setting for Apple Sound Scheme settings
अब मैं नेविगेशन चेंज करता हूँ दोबारा,
OCR and tra- TTS rate Media volume TT OCR screen areas default
ठीक है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं नेविगेशन को और साउंड को, ठीक है। तो अब हमने ये भी बात कर लिया कि किस तरीके से आपको कस्टमाइज़ करना है साउंड को, ठीक है। अगर आपको और ज़्यादा डिटेल में जानना है कि हम किस पे किस तरीके से रख सकते हैं, किसका मतलब क्या है, तो वो आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। फिलहाल अगली वीडियो में भी हम इसके बारे में और डिटेल में बात करने की कोशिश करेंगे जब हम साउंड को बनाएंगे, ठीक है।
5 Sound Scheme Manager
फाइव है साउंड स्कीम मैनेजर। इसमें आप सभी साउंड्स को जो आपके पास मौजूद हैं उसको अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। डिलीट करना चाहो, रिनेम करना चाहो, शेयर करना चाहो, ठीक है, सारी चीज़ें देखते हैं।
Sound Scheme Manager. Sound Scheme Manager.
ये हेडिंग है न्यू, इसके बारे में अगली वीडियो में बात करेंगे।
U 1 Apple
एप्पल, जो मेरे पास साउंड मौजूद है वो सारी यहाँ पे दिखा रहा है,
2 Bubbles 3 Camera For talk back 5 Voice Assistant 6 SWAT SAP
ठीक है।
5 For 3 Camera 2 Bubbles
तो मान लीजिए मुझे
1 Apple 2 3 Camera For talk back 3 Camera
कैमरा वाली जो है ये इसे डिलीट करना है, तो मैं इस पर डबल टैप लॉन्ग प्रेस करूँगा। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको लेफ्ट टू राइट करना है।
1 Delete
वन डिलीट, डिलीट वाला जैसे मैं इस पर डबल टैप करता हूँ, डिलीट कैमरा, इसने बोला कि क्या आप इस साउंड को डिलीट करना चाहते हो।
Delete camera.
पहले इसने डिलीट बोला, फिर उसके आगे जो साउंड का नाम है वो बोला।
Delete. Camera. Cancel.
Cancel, ओके।
Okay.
जैसे ही मैं ओके कर दूंगा तो ये साउंड डिलीट हो जाएगी। बैक करता हूँ यहाँ से, कैंसिल कर देता हूँ।
Cancel.
Sound scheme manager.
अब यहाँ से हम
5 voice assistant. For talk back. 3 camera.
दोबारा डबल टैप लॉन्ग प्रेस करता हूँ। अब डिलीट का मैंने आपको बता दिया।
1 delete. 2 rename.
रीनेम कर सकते हो, इसके नाम को बदल सकते हो। जैसे इस पर डबल टैप करोगे एडिट बॉक्स ओपन हो जाएगा। वहाँ से नाम को क्लियर करके डिलीट करके फिर अपना नाम लिख दो या फिर जो लिखना चाहते हो साउंड का नाम वो लिख के ओके कर देना, तो ये जो है रीनेम हो जाएगा। उसके आगे देखते हैं क्या है।
3 share.
शेयर कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। ये जो शेयर होगा ये सर्वर पे होगा। सर्वर के लिए आपको लॉगिन होना ज़रूरी है, वो आगे हम सीरीज़ में बात करेंगे जब हम वहाँ तक पहुँच जाएंगे।
4 send.
सेंड कर सकते हो, सेंड यानी आप व्हाट्सएप पे किसी को सेंड करना चाहो, टेलीग्राम पे, ठीक है, निकोग्राम पे, जहाँ पे आप शेयर करना चाहते हो वहाँ पे आप शेयर कर सकते हो। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे सारी एप्लीकेशंस आ जाएंगी, जिस पे शेयर करना है उस पर डबल टैप कर दो और जहाँ पे अगर चैट है तो चैट सिलेक्ट करके सेंड कर दो तो सेंड हो जाएगा। और ये जो फॉर्मेट में सेंड होगा वो होगा एस पी के, ठीक है, साउंड स्कीम, ठीक है। तो साउंड स्कीम में ये, आ, सेंड होगा इस वजह से,
1 delete.
ठीक है। तो इतने सारे ऑप्शंस यहाँ पे मौजूद है, ठीक है।
Back.
अब अगर आपको वहाँ से, जैसे अभी हम एप्पल वाली यूज़ कर रहे हैं, तो अगर हम वहाँ से नहीं चाहते जहाँ से एप्पल साउंड स्कीम सेटिंग्स, ठीक है, जो, जो चौथे नंबर पे आ रहा था जहाँ पे हम सारे अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर पा रहे थे साउंड को, अगर आप वहाँ से नहीं करना चाहते, कहीं और से करना चाहते हो कस्टमाइज़, तो यहाँ से भी आप कर सकते हो। कैसे?
1 apple.
मान लीजिए मुझे इसको कस्टमाइज़ करना है तो मैं इस पर डबल टैप कर दूंगा,
Apple.
खुल गया है एडिटिंग मोड में, देखो,
1 edge menu element on app. 2 clickable element. 3 focusable element. 4 keyboard element. Home.
ठीक है। तो यहाँ से आप कर सकते हो,
Back. Sounds. 1 apple.
सभी की कर सकते हो।
2 bubbles.
यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट नहीं मिलेगी क्योंकि डिफ़ॉल्ट को हम कस्टमाइज़ नहीं कर सकते हैं, ना ही शेयर कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि सभी के मोबाइल में डिफ़ॉल्ट में ही होती है, तो शेयर करने से कुछ फ़ायदा भी नहीं है, ठीक है।
3 camera.
अगर मान लीजिए मुझे कैमरा को कस्टमाइज़ करना है तो इस पर डबल टैप कर दिया, या एडिटिंग मोड में आ गया है, ठीक है।
Camera.
इस तरीके से आप अपने हिसाब से जो है कर सकते हो कस्टमाइज़ साउंड को, ठीक है। दो तरीके हैं, एक तो यहाँ से और एक वहाँ से, ठीक है।
Back. Sounds. Back.
और यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ठीक है। बैक आते हैं यहाँ से,
Back. Feedback setting. 5 Sound scheme manager. 6 Download mod sound themes.
Download more sound themes, इसको ध्यान से देखिएगा क्योंकि अगली वीडियो में ये बहुत काम आएगा। इसमें चलते हैं,
Sound scheme. Sound scheme. Enter keyword.
एंटर कीवर्ड यहाँ से आप सर्च कर सकते हो, आप आ, सर्च करना चाहो तो। अगर आपको किसी का नाम पता है तो आप यहाँ पे नाम भी सर्च कर सकते हो। अगर आपको किसी पर्सन का नाम पता है तो यहाँ पे पर्सन का नाम भी सर्च कर सकते हो। अगर किसी साउंड का नाम पता है तो साउंड का नाम भी सर्च कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे करीब 6000 के आसपास जो है साउंड मौजूद है, तो आपको जो पसंद आती है वो डाउनलोड कर सकते हो।
Mine.
माइन, यहाँ पे आपको वो साउंड नज़र आएंगी जो आपने सर्वर पे अपलोड की होंगी, ठीक है। ये जो आपको सारी साउंड नज़र आएंगी ये सारी सर्वर पे मौजूद है, ठीक है। तो जो आप सर्वर पे डालोगे साउंड्स को वो सारी आपको यहाँ पे नज़र आएंगी, ठीक है, माइन वाले में,
Mine.
ठीक है। इसके अंदर आपको आपकी साउंड नज़र आएंगी सिर्फ, और किसी की नहीं आएंगी। अगर आपको सारी देखनी है तो आप यहाँ पे ऑल पे सिलेक्ट कर सकते हो,
Enter keyword. Mine. 1 multi. Sound 3 Ali 7 S N S P.
ठीक है।
Mine.
अब यहाँ पे मैंने भी कई सारी साउंड्स अपलोड की हुई है, तो आप उनको भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और मैं आपको यही कहूँगा कि आप क्या कीजिएगा, यहाँ पे आइएगा डाउनलोड मोर साउंड थीम्स में,
Enter keyword.
एंटर कीवर्ड में लिखिएगा नितिन कुमार,
Showing English. India. Q W E R T B. Stop rec N B N U I P N T N I N Nitin space K K U O K 5 K F Stop record B M A Kun R Kunmar Kumar K delete K deleted Mishra.
ठीक है। तो आपको यहाँ पे नितिन कुमार लिख देना है,
One accessibility water bubbles by Nitin Kumar Sound Scheme Nitin Kumar 21 SPK.
ठीक है। तो यहाँ पे आपको मेरी साउंड सारी नज़र आ जाएंगी। तो जितनी भी आती हैं यहाँ पे, वो
Sound one clear sound cleared home back English India home
जितनी भी साउंड आपको मेरी मिलती है वो उसमें से करीब पाँच से सात साउंड आपको डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। कम से कम पाँच से सात साउंड आपको डाउनलोड कर लेनी है। वो किस लिए, वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि उन्हीं साउंड से मैं आपको एक आपकी साउंड बनवाऊंगा, ठीक है। उन सभी साउंड से मैं आपकी एक साउंड बनवाऊंगा, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त होगी और आपकी बनाई होगी, ठीक है। तो आपको यहाँ से मेरी करीब पाँच से सात साउंड डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है, जो आपको अच्छी लगती है। अगर आपको पसंद नहीं आती तो डिलीट करना भी मैंने बता दिया है ऊपर, ठीक है, कि डिलीट किस तरीके से करना है, तो डिलीट भी आप कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको मेरी डाउनलोड नहीं करनी और किसी की करनी है तो आप यहाँ से और भी कर सकते हो।
12 multi sound Ritesh SPK.
देखो इतनी सारी यहाँ पे मौजूद है, इतनी सारी यहाँ पे मौजूद है, ठीक है। छः हज़ार के आसपास है करीब। आखिरी में चलते हैं, देखते हैं, पहुँच पाते हैं जो आखिरी में जाते हैं बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल आखिरी में आ गए हम।
6 1 6 3 W1 home.
छः हज़ार एक सौ तिरसठ जो है यहाँ पे साउंड मौजूद है। तो आपको मैं ये कह रहा हूँ कि पाँच से सात साउंड कम से कम आपके पास होनी चाहिए, अच्छी अच्छी जो आपको पसंद है, ठीक है, वो साउंड आपको डाउनलोड कर लेनी है। जो इसका अगला पार्ट आएगा उसमें हम बात करेंगे किस तरीके से आप अपनी साउंड क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। तो आपको यहाँ से करीब पाँच से सात साउंड डाउनलोड कर लेनी है, उससे ज़्यादा करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है।
तो यहाँ से आपको अपनी साउंड्स डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। बैक आते हैं यहाँ से, आप मेरी भी कर सकते हो या फिर अगर आपको और किसी की करनी है तो वो भी कर सकते हो, ठीक है।
Back. Feedback setting. 6 Download mod sound themes.
लेकिन करना थोड़ी ज़्यादा ताकि आपके पास साउंड्स जो है ज़्यादा हो, जिसकी वजह से आप एक अच्छी साउंड थीम बना सको, ठीक है। क्योंकि अगर आपके पास साउंड्स कम होगी तो फिर आपको अच्छे से बनानी आएगी नहीं, ठीक है। तो आपके पास साउंड क्योंकि अच्छी होगी नहीं तो आपके पास आप उस तरीके से उतनी अच्छी साउंड थीम नहीं बना पाओगे अपने हिसाब से। आगे चलते हैं।
7 Haptic feedback checkbox unchecked.
हैप्टिक फीडबैक यानी जो वाइब्रेशन होती है वो आए या ना आए, आप इसे चेक या नोट चेक कर सकते हो अपने हिसाब से।
Checked.
चेक लगा दिया तो वाइब्रेशन आ रही है, अनचेक किया तो नहीं आ रही है, ठीक है।
Unchecked.
तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो कि ये वाइब्रेशन आए या ना आए।
8 Haptic feedback intensity.
हैप्टिक फीडबैक इंटेंसिटी यानी वाइब्रेशन जो हो उसकी इंटेंसिटी कितनी होनी चाहिए, क्या वो लाइट होनी चाहिए, थोड़ी डार्क हार्ड होनी चाहिए या फिर वेरी हार्ड होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए। इसके अंदर जाके देखते हैं।
Haptic fe- haptic 1 light unchecked.
लाइट यानी हल्की हल्की आएगी बिल्कुल, ठीक है।
2 medium checked.
मीडियम आनी चाहिए,
3 strong unchecked.
स्ट्रॉन्ग हो,
4 strongest unchecked.
स्ट्रॉन्गेस्ट यानी बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो स्ट्रॉन्गेस्ट तो मत ही रखना, नहीं तो बहुत ज़्यादा बैटरी जाएगी आपकी, ठीक है। तो आप लाइट रख सकते हो, ठीक है। लाइट में हल्की हल्की वाइब्रेशन आपको आएगी। तो यहाँ से आप ये भी कस्टमाइज़ कर सकते हो कि वाइब्रेशन आखिर कितनी आए, ठीक है,
Cancel. 8 hap navigate up.
ठीक है। तो आज की सेटिंग्स बस इतनी ही थी, फीडबैक सेटिंग्स के अंदर इतना ही है। आज जो मैंने आपको होमवर्क दिया है वो यही है कि आपको यहाँ से डाउनलोड मोर साउंड थीम से करीब पाँच से सात साउंड्स को डिलीट करना है, डाउनलोड करना है सॉरी, ठीक है। डाउनलोड कर लेना है, आपकी पसंद की होनी चाहिए, ठीक है, ताकि आप एक अच्छी खुद की साउंड बना सको, ठीक है। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से आपको आपकी खुद की साउंड बनानी है, ठीक है। उसके वैसे दो तरीके हैं, लेकिन मैं जो बताने वाला हूँ वो बहुत ज़्यादा आसान है, बेसिक से बेसिक यूज़र भी बना सकता है उसको, ठीक है, उस तरीके से।
Home. Sys home.
तो आज हमने बात कर लिया है साउंड फीडबैक सेटिंग्स के ऊपर, ठीक है। सभी चीज़ें मैंने बता दी हैं, बस अगले पार्ट में हम साउंड थीम किस तरीके से क्रिएट करनी है वो जानेंगे। अगर आपको कुछ और भी जानना है फीडबैक सेटिंग से रिलेटेड तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हो, उसके बारे में भी हम अगली वीडियो में कवर कर लेंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। उम्मीद करता हूँ आप आज की वीडियो आपको समझ में आई होगी अच्छी तरीके से। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो क्वेश्चन ज़रूर पूछिएगा कमेंट बॉक्स में। अगर पिछली वीडियो से कुछ भी समझ नहीं आया तो भी क्वेश्चन कीजिएगा, आंसर करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो मैं जल्दी हाजिर हो जाऊँगा एक नेक्स्ट वीडियो लेके, तब तक के लिए मुझे दो इजाज़त, मैं आऊँगा नेक्स्ट वीडियो लेके।